अक्षे कुमार इन दिनों मा के निधन के गम में है जन दिन से एक दिन पहले उनकी मा अरुना भाटिया चल बसी बॉलिवुट के खिलाडी अक्षे कुमार अपनी मा का बहुत ध्यान रखते थे मा अरुना भाटिया को भी वेहें अपनी साथ रखते थे मुंबई के सबसे पॉश और महंगे इलाके जूहू में रहते हैं अक्षे कुमार समंदर किनारे उनका शांदार विला है उनके बंगले की कहानी भी दिल्चस्प है अक्षे कुमार ने अपने स्ट्रॉगलिंग पीरिड में इसी घर के आगे फोटो शूट करवाया था वो बंगले के अंदर तस्वीरे के चवाना चाहते थे लेकिन चौकेदार ने उन्हें जाने नहीं दिया बात के दिनों में अक्षे ने उसी बंगले को खरीद लिया अक्षे के घर में ground floor पर kitchen, dining, living और home theater है अक्षे का closet भी नीचे ही है उपरी हिस्से में bedroom, balcony, pantry और ट्विंकल खना का office भी है अपने घर का भी interior ट्विंकल खना ने खुद ही किया है घर में सजावट के जो सामान है वो बेश कीमती है ट्विंकल ने घर के decoration के लिए विदेशते भी showpieces मंगवाए है वहीं दिवारें बहुत महंगी और खुबसूरत painting से सजी है अक्षे के घर से जुहू बीच का शानदार नजारा दिखता है अक्षे ने अपने घर का नाम प्राइम बीच रखा है जाहिर है घर से सी बीच दिखता है इसलिए उन्होंने ये नाम रखा है उनके living room में लगी lights इतनी खुबसूरत है कि सबका ध्यान खिंचती है सोफे और उन पर रखे cushions का color combination कमाल का है ट्विंकल ने अपने घर को इतना खुला रखा है कि बच्चे अराम से घर में खेल सकें इस तस्वीर में अक्षे की बेटी नितारा धमा चोकडी मचाती दिख रही है अक्षे के घर के आसपास काफी green री है साथ ही समंदर से आने वाली हवाएं उनके घर के माहौल को बेहतरीन बनाती है अक्षे को अपने घर से बहुत प्यार है जब वो मुंबई में होते हैं अपने घर में जादा से जादा वक्त बिताते हैं घर में एक home theater भी है जहां अक्षे और ट्विंकल अपनी पसंदीदा फिल्में देखने के अलावा indoor games भी खेलते हैं घर के हार bedroom से समंदर का नजारा दिखता है समंदर की तरफ वाले हिस्से में बड़ी बड़ी काँच की doors लगी हैं ताकि घर में हवा और रोश्णी भरपूर रहें अक्षे के घर में हनुमान और गनिश जी की कई मोर्थियां हैं उनके पूजा घर में हनुमान जी की एक बड़ी मोर्थी विराजमान है अक्षे और ट्विंकल के घर की शोभा, महेंगे पेंटिंग्स, जूमर, शोपीस तो बढ़ाते ही हैं, किताबों को भी घर में खूब जगा दी गई है ट्विंकल बुक्स की शौकीन है और यही वजह हैं है कि घर के कई हिस्सों में किताबे सजी है आपको बता दें कि अक्षे कुमार और रितिक रोशन पड़ोसी है, अक्षे के घर से सटा हुआ रितिक का है घर रितिक तीन साल पहले ही यहां शिफ्ट हुए है, दोनोंने कभी कोई फिल्म साथ नहीं की है, लेकिन इनके बीच प्रिष्टे बेहद अच्छे है अक्षे कुमार बॉलिवुड में सबसे जादा कमाई करने वाले एक्टर बन चुके हैं, लिहासा उनकी प्रॉपर्टी में भी काफी इजाफा हुआ है, लंडन, कैनडा, गोवा और मुंबई में उनके पास आली शान बंगले है